हालो फ्रेंड्स वेलकम तो मैं चैनल आज का टॉपिक है अबॉशन लॉव इन इंडिया अबॉशन लॉव इन इंडिया MTP Act यानी The Medical Termination of Pregnancy Act 1971 जो इंडिया का कानून है इसके हिसाब से miscarriage of pregnancy के गर मैं बात करूँ I mean termination of pregnancy के गर बात करें तो अगर मा के गर्व में अगर बच्चे की उमर 20 weeks complete हो चुके हैं या फिर जादा हो चुके हैं तो उस बच्चे के mother या father या और कोई family के member उस बच्चे को terminate नहीं कर सकते हैं उस बच्चे को खराब नहीं कर सकते हैं ऐसा य आपको एक medical practitioner की help लेने पड़ेगी और section 3 के compliance के लिए MTP Act 1971 के हिसाब से section 3 है इसमें अगर major health अगर problem हो जाती है उस pregnant lady को example जो woman है या जो wife है जो भी pregnant lady है अगर उसकी जान को गर खत्रा होता है उस बच्चे के bond होने से तो इस condition में pregnancy को medical practitioner terminate कर सकता है second अगर रिस्क अगर जादा हो mental या physical अगर रिस्क जादा हो उस pregnant lady को तब भी pregnancy को terminate किया जा सकता है third बात करते है अगर जो पेट में बच्चा है उसके लिए अगर कोई रिस्क होता है यानि कि अगर बच्चे को mental या physical अगर कोई problem आ सकती है इस pregnancy को carry करने पे और जो बच्चा है वो को 20 weeks से जादा हो गया एक्जामपल और medical practitioners को यानि कि डॉक्टर को गर ऐसा लगता है कि बच्चे को deformity आ सकती है यानि कि जो बच्चे का जो शरीर है जो बच्चे का जो mind है वो proper develop नहीं हो पा रहा है और बच्चे के पैदा होने के बाद में physically या mentally बच्चा ठीक पैदा नहीं हो सकता है तो इस condition में section 3 rule 2 के हिसाब से उस बच्चे को terminate किया जा सकता है यानि कि उस बच्चे को निकाला जा सकता है लेकिन कुछ humanitarian grounds है जहां पे pregnancy को terminate किया जा सकता है और in humanitarian grounds के अगर मैं बात आला है sex crime जो rape victims होते हैं example किसी लड़की के साथ rape हुआ रेप होने के बाद वो लड़की pregnant हो गई तो इस condition में F.I.R की copy के साथ medical practitioner rape victim के बच्चे को terminate कर सकता है इवन दो बच्चे की उमर 20 weeks से जादा की है तो भी next अगर किसी mentally disturbed औरत के साथ अगर sex हुआ है sexual harassment हुआ है rape हुआ terminate किया जा सकता है सो अभी मैंने आपको बताया कि section 3 के compliance में MTP Act 1971 की हिसाब से कब-कब terminate किया जा सकता है pregnancy को या तो जब मदर को खत्रा हो या mentally या physically कोई problem हो या कोई ऐसी serious illness हो और बच्चे का या तो शारीरी की अमान्तिक रूप से proper development नहीं हो पा रहा हो तब भी उसको terminate कि किया जा सकता है या फिर humanitarian grounds पर terminate किया जा सकता है जहां पर या तो जो pregnant जो woman है या तो वो पागल है या फिर वो रे victim है या कोई भी special condition में ही बच्चे को terminate किया जा सकता है otherwise बच्चे को terminate नहीं किया जा सकता Indian law MTP Act 1971 के हिसाब से अब बात करते हैं एक कानून है 1994 में यह law आय जिसका नेम है pre-conception and pre-natal diagnostic technique act 1994 कुछ लोग पहले यह जान लेते हैं कि मा के गर में जो बच्चा पल रहा है वो लड़का है या फिर लड़की है तो government ने और India Parliament ने हमारे law के हिसाब से probated कर दिया यानि कि I mean उसमें रोक लगा दी कि यह test नहीं कर सकते हैं सिर्फ यह जानने के लिए कि जो गर में जो बच्चा है यानि कि जो मा के पेटें बच्चा है वो लड़का है या फिर लड़की है और इस वज़ा से जैंडर एक्वालिटी का एक काफी बड़ा imbalance क्लिट होता जा रहा था कुछ लोग पहले ही इस technique के तुरू यह find out कर देते थे कि लड़का होने कि जनम से यह नहीं जान सकते हैं कि मा के पेट में जो बच्चा जनम लेगा या फिर बच्ची जनम लेगी तो इस कानून को बोलते हैं प्री नैटल डेग्नोस्ट्री टेक्नीक एक्ट ऑफ 1994 तो अभी मैंने आपको दो एक्ट के बारे में बताया 1st MTP Act 1971 and 2nd प्री नैटल ड 1860 की अगर हम बात करें IPC के बारे में तो अबॉर्शन को justify नहीं माना गया है और इसके हिसाब से सिरफ good faith में जो अबॉर्शन किये जा सकते हैं बाकी अगर अबॉर्शन किया जाता है तो उसके लिए आपको punish किया जा सकता है तो बात करते हैं इंडियन पैनल कोड सेक्शन 3 312 to section 318 IPC के बारे में इंडियन पैनल कोड 1860 में chapter 16 है offenses against body के अंदर cover होता है section 299 देकर section 377 तक उसी के अंदर एक topic है miscarriage यानि कि IPC section 312 to section 318 तक ये cover होता है तो पहले बात करते हैं IPC section 312 के बारे में कि 312 section क्या है section 312 में consent of woman है यानि कि जिस woman के पेट में baby है और वो woman चाहती है कि उस बच्चे को जान से मारना तो ऐसे case में section 312 apply होता है बट इसके अंदर भी दो बाते आती है पहला अगर woman अपने baby को खुद जान से मारना चाहती है या तो किसी की help लेकर बच्चे को जान से मारती है और woman जो है वो pregnant है और वो यह चाहती है यहां कि उसकी यहां पर consent word important है कि woman चाहती है अपने बच्चे को मारना तो section 312 apply होता है लेकिन यहां पर दो बाते आती है और वो यह है कि जो baby है वो quick born नहीं है या तो वो quick born है तो बात करते पहले वो बच्चा quick born अगर नहीं है जाने कि जो baby है जो उसकी health है जो growth है या तो वो 2 मेने या तो फिर वो 3 मेने का baby है तो ऐसे में जब woman किसी की help से जब अपने बच्चे को मार देती है तो इसमें 3 साल तक की सजा और fine और both हो सकता है next same condition में अगर woman अपने बच्चे को मारना चाहती है लेकिन जो बच्ची की जो growth है वो quick born ह यानि कि जो उसका बच्चा है वो हो सकता है कुछ time में 7 months का बच्चा ये 8 months के 9 months का उसकी पेट में बच्चा है और अगर वो woman अपने बच्चे को मार देती है तो ऐसे case में section 312 apply होगा और इसमें जो सजा होगी वो 7 साल तक की सजा and fine होगा next section के बात करते हैं Indian Panel Code section 313 की यानि बच्चे को माना लेकिन section 313 में यहाँ पे woman नहीं चाती है अपने बच्चे को माना यानि कि without consent of woman इसमें जो pregnant woman है वो नहीं चाती कि उसके बच्चे की death हो लेकिन अगर कोई उसके बच्चे को मार देता है चाहे बच्चा quick bond है चाहे बच्चा quick bond नहीं है कोई medicine देकर या लाय होगा और इसकी जो सजा की अगर मैं बात करूँ तो life imprisonment और 10 साल तक की सजा and fine होगा अगले section की बात करतें section 314 के बारे में section 314 IPC की अगर मैं बात करूँ तो यह define करता है इस section के अंदर दो बाते आती है इस section में consent है भी और नहीं भी यानि कि with consent and without consent कि woman चाहती है कि उसक जो पेट में बच्चा है वो मर जाए तो पहले बात करते हैं with consent की कि यहां पर woman पहले चाहती है example कि उसको जो बच्चा है वो मर जाए तो पहले consent की बात करते है कि जहां वो pregnant और चाहती है कि जो उसका baby है वो मर जाए उसने किसी की help ली for example उसने help ली और उसमें उस woman की भी death ह और उसके जो वाम में जो बच्चा था उसकी भी देथ हो जाती है तो ऐसे के सेक्शन 314 अपलाए होता है इसमें सजा की अगर मैं बात करूं तो 10 साल तक की सजा एंट फाइन होगा इसमें दोनों की देथ हो रही है बच्चे की भी और उस प्रेग्नन लेडी की भी तो इसमें किया था जो वुमेन यहाँ पर वुमेन की कंसेंट थी कि वुमेन यहाँ पर चाहती थी कि जो उसका जो बेबी है वो मर जाए लेकिन क्या होता है बेबी की भी इसमें देथ हो जाती है तो बात करें जो सजा है यह किसको होगी तो जिसने यह एक्ट कमिट किया है उसको सजा वोगी इसमें आता है without consent जैसे में आपको बताएं दो बाते आती consent और without consent अब बात करतें without consent of woman की इसमें जो woman है जो pregnant lady है वो नहीं चाहती कि अपने बच्चे को मारना और ऐसे में किसी person ने उसे कोई medicine दे दी ये कोई ये ऐसे circumstances के जिसे की जो woman और child जो था उन दोनों की death हो जाती है तो ऐसे में क्या होगा यहाँ पर life imprisonment और 10 साल तक की सजा and fine होगा अब next जो section है वो है section 315 आईपी से section 315 section 315 जो है यह है child dies in warm इसके बारे मैं आपको मैं बाद में बताते हैं पूर उससे पहले हम बात करते हैं आपने कई बार ऐसे सुना होगा कि बहुत सारे complication आ जाते हैं जब doctor बोलते हैं कि mother और बच्चे में से हम किसी एक को बचा सकते हैं और उस condition में लोग ऐस आईसे decision अगर हमें किसी को लेने हो तो क्या ऐसे decision लेना क्या crime होगा तो मैं आपको बता दूँ ऐसा decision लेना crime नहीं होगा क्योंकि यहां पर good faith है क्योंकि यहां बच्चे को बचा है या mother को बचा है ऐसे complication है तो ऐसे decision को crime नहीं माना जाता नहीं मान सकते हैं अब जो section 315 है वो क्या है मैं आपको ये बता दू जो section 315 में जो बात हमें ये समझनी है कि अगर ऐसे circumstances आ जाते हैं कि जो बच्चा बॉन होगा या तो वो मरा हुआ पैदा होगा या फिर वो पैदा होने के बाद बच्चे की death हो जाएगी example अगर मैं आपको इसका देती हूँ अगर कोई person pregnant lady को ऐसी medicine दे रहा था जिसी कि जो उसका बच्चा है वो वांप के अंदर ही पेट के अंदर ही मर जाए या फिर जब वो बेबी का birth होगा तो वो birth होने के बाद बच्चे की death हो जाए तो ऐसे में क्या होगा तो मैं आपको बत circumstances आते हैं तो यहाँ पे good faith नहीं है पहली बात वो आपको एक मैंने example दिया था कि जब doctor बोलते हैं कि कुछ complication आ गए कि मदर को बचा सकते हैं फिर बच्चे को हम बचा सकते हैं तो वहाँ पे क्या था वहाँ पे good faith था तो ऐसे में कोई भी section apply वहाँ पे नहीं होगा क्योंकि कि वहाँ intention नहीं है I mean कोई criminal intention वहाँ पे नहीं थी और जो section 315 की जो मैं आपसे बात करें वहाँ पे criminal intention है कि बच्चे को जान से मारना ही मारना है तो ऐसे case में section 315 apply होगा तो उस person पे क्या चार लगाया जाएगा तो मैं आपको बता दूँ उस person पे 10 साल तक की सजा and fine होगा औ और ऐसे ही section 316 की अगर मैं बात करूँ तो section 316 है whoever caused death of woman इसका मतलब यह है कि एक person की पूरी intention है कि pregnant lady को जान से मारना है और वो इस lady को जान से मार देता है और उस lady की death हो जाती है इन सभी में यहां कोई भी section use नहीं होगा यानि कि जितने भी section अभी तक मैंने आपको बता है व section 299 में culpable homicide की definition बताई गई है और section 304 में इसकी punishment बताई गई है तो जब उस person का जब court में trial होगा तो उस person पे section 304 section 304 का charge लगाया जाएगा section 316 का charge नहीं लगाया जाएगा क्यूंकि section 316 में बताया गया है कि अगर कोई person किसी pregnant lady को अगर जान से मारने की कोशिश करता है और अगर वो pregnant lady बच जाती है यानि कि उसकी death नहीं होती है लेकिन उसके बच्चे की death हो जाती है उस pregnant lady की death नहीं होती है लेकिन उस pregnant lady की बच्च था उसकी यहां पर death हो रही है तो यहां पर section 316 apply करेंगे और उसके उपर जो 4 लगा जाएगा maximum 10 साल तक की सजा and fine होगा और अगर वो pregnant lady की अगर death हो जाती तो ऐसे में जैसे भी मैंने आपको बताया कि वहां पर section 316 apply नहीं होगा तो वहां पर culpable homicide apply होगा section 317 की अब बात करते हैं section 317 की बात करें तो parents या फिर others leaves their child यानि कि अगर कोई parents या कोई भी ऐसा person जो बच्चे का पालन portion कर रहा होगा अगर कोई बच्चा जिसकी उमर 12 साल से कम है 12 यर से कम है तो उसके parents या कोई भी उसके guardian अगर उस बच्चे को कहीं छोड़ आते हैं example बच्चे के parents या जिस बच्चे की उमर 12 साल से कम है और वो अपने बच्चे को कहीं पे छोड़ आते हमेशा के लिए तो यहां section 317 अपलाए होगा section 317 या तो parents के उपर या तो जो उसके जो guardians है या तो उसके उपर जो उस बच्चे का पालन portion कर रहे थे उनके उपर section 317 अपलाए होगा सजा कि अगर मैं बात करूँ तो 7 साल तक की सजा और fine या फिर सजा और fine दोनों भी हो सकता है यानि की बोथ दोनों भी हो सकता है अब इसके अंदर एक interpretation है जो bare act में भी लिखी गई है कि अगर एक parents ने अपने बच्चे को कहीं छोड़ दिया उस बच्चे से छुटकारा पाने के लिए और बात में उस बच्चे की death हो गई तो क्या ऐसे case में parents या guardian के ऊपर क्या हम murder या culpable homicide का चार लगा सकते हैं तो मैं आपको बता दूं बिल्कुल भी नहीं क्योंकि जो IPC है वो पूरा intention के ऊपर based है जितने भी हम offenses पढ़ते हैं तो सभी में intention का होना ज़रूरी होता है और जो अभी हम पढ़ रहे हैं ये जितने 317 में parents या फिर बच्चे की guardian की intention बच्चे को मारने की नहीं थी यहां सिर्फ intention थी सन्यास लेना कि बच्चे से हमें चुटका रहा चाहिए तो वो बच्चे को कहीं छोड़ाते हैं तो यहां पे 7 साल तक की सजा और fine और both apply होगा last section के अगर मैं बात करूँ तो last section है section 318 section 318 के अगर मैं बात करूँ तो if child born dead concealed identity इसका मतलब है अगर बच्चा born होता है यानि कि अगर बच्चा जनम लेता है बच्चा born होता है और जो बच्चा मरा हुआ पैदा होता है यानि उस बच्चे की death हो जाती है यहां कोई miscarriage या कि like उसके mother father या उसके family वाले अगर उस बच्चे की body को dispose off कर देते हैं यानि कि चुपचा कई बार किसी को पता ना लगे इसलिए वो बच्चे की जो body को dispose off कर देते हैं और अगर उस बच्चे की जो identity है को अगर वो छुपाते हैं तो यहां पे section 318 apply होगा उन parents के उपर और उन family members के उपर यह charge लगाया जाएगा इसमें सजा के अगर मैं बात करूं तो दो साल तक की सजा और fine या फिर both या फिर both भी apply हो सकता है यानि कि सजा भी और fine भी देना पड़ सकता है तो आज की सिर्फ इस वीडियो में इतना ही आज मैंने आपको बताया है कि IPC section 312 से लेकर 318 section क क्या है और MTP Act 1971 क्या है और prenatal diagnostic technique Act of 1994 क्या है और इन सभी section को जानकर आपको एक common बात समझ आई होगी कि miscarriage का exact जो मीनिंग क्या होता है legal terms के अंदर जो हमने आज Indian panel code में बताया है section 312 से लेकर section 318 तक तो आज की सिर्फ इस वीडियो में सिर्फ इतना ही अगर आपको वीडिय अच्छे लगी हो तो आप like कर सकते हैं अपने doubt of comment section में पूछ सकते हैं और अगर अब भी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो please आप मेरे चैनल को subscribe कर दे so thank you so much